अगर Funding प्रॉपर नहीं है तो कहीं ना कहीं गाड़ी अटकेगी। अगर Funding चाहिए तो उसके तीन चार रास्ते हैं। सेवेंटी परसेंट से ज़्यादा ग्रोथ पिछले एक साल में हुई। आपके business की जो रियल वैल्यू है वो आपको तब पता चलती है जब आप IPO के लिए जाते हैं। कहीं से भी लोन लेंगे आपको पैसा वापस करना पड़ेगा, IPO का पैसा आपको वापस नहीं करना है।
जी। दोस्तों नमस्कार, मैं Dr. Amit Maheshwari आप सभी का स्वागत करता हूं Legends of Nation के इस प्रोग्राम में। और आप जानते हैं कि हर बार हम एक ऐसे सेलिब्रिटी गेस्ट को बुलाते हैं जिनसे हम उनके विषय के बारे में, जिस चीज़ में उनकी एक्सपर्टीज़ है वो जान सकें, उनके अनुभव को आपके साथ शेयर कर सकें और साथ-साथ ये भी हम जान सकें कि उनसे हम कैसे लाभ ले सकते हैं। तो आज हमारे साथ में स्पेशल गेस्ट हैं CA BM aggarwal साहब, जो IPO के लिए एक्सपर्ट माने जाते हैं। पूरे इंडिया की हज़ारों ऐसी कंपनी जिनके लिए IPO पर आपने कंसल्टिंग की है सर, आपने काम किया है और उन स्मॉल स्केल business को लार्ज स्केल business तक आप लेकर गए हैं।
बिल्कुल,
तो सर आज मैं सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत हार्दिक स्वागत करता हूं। और हमारे चैनल पर ज़्यादातर business के सारे युवा साथी हैं और युवा साथी हमेशा ये चाहते हैं, क्योंकि उनकी आंखों में एक सपना होता है कि भी business बहुत अच्छे चलाना है, एक इंडस्ट्री खड़ी करनी है, और कई बार तो ये सपना भी होता है कि भारत की सबसे बड़ी कंपनी, वर्ल्ड की सबसे बड़ी कंपनी खड़ी करनी है।
my pleasure. नमस्कार। हम्म हम्म बिल्कुल होना चाहिए और ये सपना बहुत ज़रूरी है।
जी, तो सबसे पहला जो प्रश्न किसी भी business ओनर के सामने होता है ना, वो ये होता है कि भाई business के लिए मेरे पास अच्छा प्रोडक्ट भी है, मुझे उसकी नॉलेज भी है, मैं उस प्रोडक्ट को बनाने के बाद मार्केट में अच्छे से बेच भी सकता हूँ, लेकिन सारी समस्या आके अटकती है finance पर।
बिल्कुल।
अगर मेरे पास पैसा हो तो यहाँ से कहानी शुरू होती है, तो मैं अच्छा प्रोडक्ट बनाऊंगा, अच्छी मार्केटिंग करूंगा, अच्छी ब्रांडिंग करूंगा, अच्छे एम्प्लॉयज हायर करूंगा, business को एक्सपेंशन की ओर ले जाऊंगा।
बिल्कुल।
तो मान लेते हैं कि एक स्मॉल स्केल business ओनर अभी business का शुभारंभ करने वाला है, या कुछ एक ऐसी भी जो कर चुके हैं, कुछ ऐसे भी जो करने के बाद आगे बढ़ चुके हैं, अब वो एक्सपेंशन चाहते हैं, तो finance की प्रॉब्लम कहाँ कहाँ आती है और कैसे कैसे सॉल्व की जा सकती है, कौन कौन से ऐसे रिसोर्सेज हैं जहाँ से finance अवेलेबल हो सकता है।
हम्म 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 नहीं, ये मैं बताने से पहले मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँ कि हिंदुस्तान में, हमारे देश में आज की डेट में जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पास रजिस्टर्ड एमएसएमईज हैं, शायद लोगों को पता नहीं कि छः करोड़ तैंतीस लाख यूनिट्स ऐसे हैं जो एज SME रजिस्टर्ड हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पास।
जी। जी। जी, छः करोड़ तैंतीस लाख।
तैंतीस लाख। और
तो दोस्तों अगर उन छः करोड़ तैंतीस लाख में आप नहीं हैं तो समझ लीजिए आप सरकार की बहुत सारी सुविधाओं को जो मिल सकती हैं, सब्सिडीज मिल सकती हैं, पैसा मिल सकता है, finance मिल सकता है, कहीं ना कहीं मिस कर रहे हैं। और अग्रवाल साहब से आज ये सब कुछ हम जानने वाले हैं कि कैसे हम अपने business में फाइनेंसिंग को ठीक करके, business को ठीक करके नेक्स्ट लेवल ले जा सकते हैं।
ये जो सेक्टर SME है ये 27% से भी ज़्यादा जीडीपी का कंट्रीब्यूट करता है।
जी, ओके,
और ये सेक्टर सबसे बड़ा एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइडर सेक्टर है।
ओके, मतलब
जितने जॉब क्रिएशन इस सेक्टर में जितनी होती है, किसी भी अन्य सेक्टर को आप मिला के देखें 27% एक बहुत बड़ा नंबर है।
अच्छा, काफी लोग तो ये सोचते हैं कि बाकी सारे जो बड़े प्लेयर्स हैं वो सबसे बड़ा रोल प्ले करते होंगे।
नहीं नहीं नहीं, ये गलत धारणा है लोगों की।
जी,
SME सेक्टर जो है वो 27% से ज़्यादा जीडीपी का हिस्सा है और मैक्सिमम एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करवाता है।
ग्रेट,
मगर इसके बावजूद अभी पीछे एक सर्वे हुआ कंसोर्शियम ऑफ इंडियन इंडस्ट्रीज का, उसका रिजल्ट बड़ा शॉकिंग था कि अराउंड 72% जो ये इंडस्ट्रीज हैं एमएसएमईज, आइदर या तो वो स्टेगनेंट हैं, आगे बढ़ नहीं पा रही हैं, और या फिर वो लॉसेज में है।
ओके। हम्म। जी। जी।
और इसका मेन कारण वही है जो अभी आपने पूछा, शॉर्टेज ऑफ finance.
<laughs>
तो शॉर्टेज ऑफ finance जो है एक आम प्रॉब्लम है SME सेक्टर के लिए। अभी हम SME सेक्टर की बात करेंगे, एमएसएमई में से एम निकाल देंगे, क्योंकि ये जो हमारा सब्जेक्ट है ये SME से रिलेटेड है, माइक्रो के लिए नहीं है।
ठीक है। ओके।
ओके,
तो एक बार ये भी डिफाइन कर दें सर, माइक्रो और स्मॉल में क्या डिफरेंस आता है, क्योंकि कई लोग दोनों ही बोल देते हैं अपने लिए।
देखिए, जिस यूनिट की टर्नओवर साल में बिक्री पाँच करोड़ से कम है वो माइक्रो में आती है।
जी। ओके।
पाँच करोड़ से ढाई सौ करोड़ के बीच में जो है वो स्मॉल में आते हैं, और जो ढाई सौ करोड़ से ऊपर हैं वो मीडियम में आते हैं, और जब हज़ारों करोड़ में पहुंच जाते हैं तो लार्ज स्केल में आते हैं।
ग्रेट।
तो ये जो सेक्टर है पर्टिकुलरली SME, इसकी सबसे बड़ी समस्या है finance.
ओके।
और finance लोग सोचते हैं ग्रोथ के लिए चाहिए, तो सिर्फ ग्रोथ के लिए finance चाहिए नहीं चाहिए, even day to day business.
जी, बहुत सारे लोग लिक्विडिटी के लिए रोते रहते हैं कि मेरे पास जनरल एक्सपेंसेस को कवर करने के लिए पैसे नहीं है, आएंगे तो दूंगा, सैलरी तब दूंगा जब पीछे से पेमेंट आएगी।
हाँ बिल्कुल, हाँ हाँ, वो स्मूथ फंक्शनिंग नहीं हो पाती।
जी।
Business की स्मूथ फंक्शनिंग के लिए आपको Funding प्रॉपर होनी चाहिए।
लिक्विडिटी होनी चाहिए। जी।
अभी क्या है कि जैसे हम गाड़ी चला रहे हैं और हमारी गाड़ी का टैंक आधा खाली है, तो कहीं ना कहीं जा कर के वो रुक जाएगी, या तो हमें खुद धक्का लगाना पड़ेगा या कोई ढूंढना पड़ेगा जो हमारी गाड़ी को धक्का लगाए।
जी। जी।
तो सेम चीज़ Business के साथ है, अगर Funding प्रॉपर नहीं है तो कहीं ना कहीं गाड़ी अटकेगी।
ओके।
तो अगर Funding चाहिए, पैसा चाहिए Business के लिए, तो उसके तीन चार रास्ते हैं।
जी सर, ये ज़रूर बताइएगा क्योंकि कई लोगों को ऐसा लगता है कि पैसा लेने का एक ही रास्ता है कि फ्रेंड्स एंड रिलेटिव से पैसा ले लूँ, दूसरा और आगे बढ़ जाते हैं तो कहते हैं बैंक से ले लूँ, पर समस्या वहाँ ये आती है अगर पास्ट परफॉर्मेंस होती दिखाने के लिए, कुछ चीज़ होती कोलेटरल देने के लिए, सिक्योरिटी देने के लिए, तो तो फिर सब कुछ ईजी ना हो जाता।
हम्म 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 हम्म।
तो क्या-क्या रिसोर्सेज हैं फंड इकट्ठा करने के, वो बताएं।
देखिए देखिए सबसे पहले जो आपने जैसे बोला, सबसे पहला रास्ता वही है, लोग फ्रेंड्स रिलेटिव्स को अप्रोच करते हैं Funding के लिए, और वहाँ से बहुत बार पैसा मिलता भी है।
जी।
मगर उस रास्ते में, उस रूट में एक सबसे बड़ी समस्या ये आती है कि कहीं आप अगर अपनी कमिटमेंट से थोड़ा सा भी फेल हो गए, आपने ब्याज टाइम से नहीं दिया या आप रीपेमेंट टाइम पे नहीं कर पाए, तो आपका जो रिलेशनशिप है वो स्टेक पे आ जाता है, उसमें दरार आ जाती है, खटास आ जाती है।
जी। जी।
बैंक के पास अगर आप जाते हैं, किसी इंस्टीट्यूशन के पास अगर आप जाते हैं, तो पहला क्वेश्चन आता है कोलेटरल सिक्योरिटी। हर एक कोई कोलेटरल सिक्योरिटी नहीं दे पाता।
जी, कुछ लोगों का प्रश्न भी होता है, कोलेटरल सिक्योरिटी होती तो उसी को बेच के बिजनेस में ना लगा देता मैं, उसको गिरवी क्यों रखता मैं?
हाँ, बिल्कुल बिल्कुल ठीक बात है। और कोलेटरल सिक्योरिटी के बाद सबसे बड़ी समस्या, चाहे वो रिलेटिव से लोन लिया है, चाहे वो बैंक से लिया है, चाहे किसी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से लिया है, सबसे बड़ी समस्या है इंटरेस्ट।
हम्म।
अब मान लीजिए किसी बिजनेस में दस करोड़ का लोन है और वो बिजनेस दो करोड़ रुपए साल का प्रॉफिट जनरेट करता है, तो तकरीबन सवा करोड़ रुपया वो ब्याज ही दे देता है।
जी। जी। तो ब्याज में चला जाएगा।
तो वो अपने लिए काम कर रहा है या बैंक के लिए काम कर रहा है?
हाँ, इसका मतलब अगर किसी ने लोन लिया है तो वो अपने खुद के लिए नहीं, अपनी इंडस्ट्री के लिए नहीं, वो बैंक के लिए काम कर रहा है।
बैंक के लिए काम कर रहा है। तो ये जो समस्या है, इससे निजात कैसे पाएं?
जी।
इसको निजात पाने का तरीका एक ही है, इक्विटी।
ओके।
इक्विटी में मेनली दो तरह की इक्विटी होती है।
जी।
एक है प्राइवेट इक्विटी। प्राइवेट इक्विटी में समस्याएं कई हैं। जैसे पहली चीज़ तो ये है कि वो SME को कंसिडर नहीं करते आमतौर पर।
हम्म।
दूसरी प्रॉब्लम ये आती है कि अगर आप प्राइवेट इक्विटी लेते हैं तो प्राइवेट इक्विटी फंड जो है वो अपना एक या दो डायरेक्टर आपके बोर्ड में बिठाएगा।
जी हाँ, जो भी इन्वेस्टर होगा वो सोचेगा मेरा डायरेक्टर भी हूँ।
हाँ, तो आपकी इंडिपेंडेंस ख़त्म हो जाती है, आपकी स्वतंत्रता ख़त्म हो जाती है, अपने हिसाब से आप बिजनेस को रन नहीं कर सकते। उसका ओके ज़रूरी है।
ओके। हम्म।
ये समस्या है। फिर उसको अगर आप अच्छा खासा पंद्रह बीस परसेंट स्टेक दे देते हैं इक्विटी में, तो उसको एग्जिट रूट तो आपको देना पड़ेगा ना, दो साल में तीन साल में कभी तो वो निकलेगा।
स्टेक दे भी रहे हैं।
तो उसको निकलने के लिए एक ही रूट बच, दो ही रूट रास्ते बचते हैं, या तो आप वो इक्विटी वापस खरीदें या IPO करें।
जी।
तो अगर आपने प्राइवेट इक्विटी ले रखी है और IPO के लिए आप जाते हैं, तो उसमें समस्या ये आती है कि टर्म्स वो डिक्टेट करेगा, कितने रुपए में IPO आएगा, क्या वैल्यूएशन होगी।
हम्म।
अब वो वैल्यूएशन मार्केट एक्सेप्ट करती है या नहीं करती, ये डिपेंड करता है।
जी।
तो ऐसे बहुत सारे केसेस हैं जो दस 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 पंद्रह पंद्रह साल से जो प्लान कर रहे हैं, मगर प्राइवेट इक्विटी की वजह से IPO नहीं ला पाए आज तक।
जी। हम्म, तो इसका मतलब अगर आपका विजन बड़ा है और आप IPO में आना चाहते हैं तो जल्दी ना करें प्राइवेट इक्विटी इकट्ठा करने की।
हाँ। हम्म। हाँ, प्राइवेट इक्विटी बहुत बड़े जो यूनिट्स हैं वहाँ ठीक है, बट SME के लिए ये ठीक नहीं है।
ओके।
दूसरी चीज़, अब बाकी क्या बचता है, सारे रास्ते तो बंद हैं।
जी।
तो है एक नई चीज़ निकली 2012 में।
ओके।
उससे पहले नॉर्मल IPO आते थे, बड़ी कंपनीज के आते थे, छोटी कंपनीज भी आती थी उसमें। बट कहते हैं ना, समुद्र में छोटी सी मछली को कौन पूछता है, वो खो जाती है इधर उधर, बड़ी मछलियाँ खा जाती हैं उसे।
जी।
तो इसलिए इन छोटे एंटरप्रेन्योर्स के लिए, एसएमईज के लिए बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज और नेशनल स्टॉक एक्सचेंज दोनों ने एक अलग से सेगमेंट बनाई।
ओके,
नेशनल स्टॉक एक्सचेंज की जो SME की सेगमेंट है उसको एनएसई इमर्ज बोलते हैं, emerge.
NSE emerge, Great,
और जो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज की है उसको BSE SME बोलते हैं।
BSE SME. तो ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, नोट भी कर लीजिए आप ये बात।
हाँ,
सर एक बार दोबारा रिपीट कर दें।
जो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज की SME विंग है उसको बोलते हैं BSE SME, और जो नेशनल स्टॉक एक्सचेंज की SME विंग है उसको बोलते हैं एनएसई इमर्ज।
ओके ओके,
तो इन दोनों में से किसी एक पर आप अपनी कंपनी को लिस्ट करा सकते हैं, दोनों में नहीं करा सकते।
अच्छा, मतलब बड़ी कंपनी की तरह दोनों में नहीं जा सकते, केवल एक में जाएंगे दोनों में।
हाँ, एक ही में जा सकते हैं आप, चाहे आप बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में जाएं, चाहे आप नेशनल स्टॉक एक्सचेंज में जाएं।
नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का कौन सा बेस्ट रहता है, कहाँ जाना चाहिए, क्या प्रेफरेबल है?
ये बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं है, ये प्रमोटर की चॉइस है, कंपनी की चॉइस है कि वो कहाँ जाना चाहते हैं।
ठीक है।
अब इसमें जब इक्विटी के लिए आप जाते हैं तो लोगों को, SME वालों को पर्टिकुलरली ये प्रॉब्लम होती थी कि हमें लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिलता, हम बड़ी कंपनीज के साथ compete नहीं कर पाएंगे, हमारे को कौन पैसा देगा, इन्वेस्ट कौन करेगा।
हम्म, जी।
इसीलिए ये सेगमेंट अलग से शुरू किया गया 2012 में। अब ये भी बड़ी एक इंटरेस्टिंग स्टोरी है कि 2012 से जब ये SME सेगमेंट शुरू हुआ, पहली 100 कंपनियां लिस्ट होने में लगे 4 साल,
जी, अच्छा,
उसके बाद 100 कंपनी लिस्ट होने में लगे 2 साल, फिर 100 कंपनी लिस्ट होने में लगे 2 साल, फिर 100 कंपनी लिस्ट होने में लगे 2 साल। ये बिल्कुल स्लो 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 चलता रहा। 2022 में एक ही साल में 107 कंपनियां आई IPO लेकर।
ग्रेट,
और आपको ताज्जुब होगा, इस साल में 2023 में अब तक 136 कंपनियों के SME के IPO आ चुके हैं और ईयर एंड तक उम्मीद है कि 200 का नंबर क्रॉस हो जाएगा।
जी, ग्रेट। अच्छा, मतलब ये एक्सपोनेंशियल ग्रोथ से ये भी बढ़ रहे हैं, एमएसएम मतलब SME भी Funding के लिए IPO में आ रहे हैं।
जी हाँ, जी हाँ, हम्म, SME IPO बढ़ रहे हैं।
ग्रेट।
अगले साल उम्मीद ये की जाती है कि 300 से ज़्यादा SME IPO आएंगे।
मैं तो कहूँगा सर उसमें एक बहुत बड़ा श्रेय आपको भी जाता है, क्योंकि आप रेगुलर बिजनेस ओनर को गाइड करते हैं, उनको ट्रेन करते हैं, उनको बताते हैं, उनको समझाते हैं, उनका मार्गदर्शन करते हैं और हैंड होल्डिंग सपोर्ट के साथ उनको आगे लेकर जाते हैं कि आप करो।
जी हाँ, बिल्कुल, वो सब SME सेक्टर के लिए ही हमारा एक प्रयास है और इस सेगमेंट को प्रमोट भी कर रहे हैं हम, जिससे एसएमईज का जो छोटे उद्यमी हैं उनका बेनिफिट्स भी है।
जी जी,
तो दोनों वे में इन ए वे हम अपने तरफ से छोटा सा सहयोग देश के उन्नति में।
आप देश देश को भी सपोर्ट कर रहे हैं।
जी हाँ,
ग्रेट।
तो इक्विटी का जो रूट है SME का, ये प्रेफरेबल है और इसी पे जाना चाहिए।
जी, तो इसके क्या नॉर्म्स हैं, क्या तरीका है? क्योंकि एक स्मॉल स्केल बिजनेस ओनर को भी कुछ कुछ भी आइडिया नहीं है कि फर्स्ट स्टेप क्या होगा।
हम्म हम्म
सर मेरी कंपनी है कि सपोज मेरा तीस लाख का टर्नओवर है, पचास लाख का है, क्योंकि जब आईपीओ के बारे में सोचते हैं ना तो आ जाती है हज़ार करोड़, पाँच सौ करोड़, दस हज़ार करोड़, एक लाख करोड़।
हम्म।
तो उनके मन का ये प्रश्न है कि सर मेरे, मुझे आप बता रहे हैं, मैं समझ तो पा रहा हूँ, पर मेरी कंपनी तो है ही कितने की, पचास साठ लाख रुपए की कंपनी है।
हम्म।
तो क्या फर्स्ट स्टेप है, क्या क्या उनको काम करना है, कैसे उसकी तैयारी करनी है और कौन कौन से स्टेप्स हैं, क्या प्रोज एंड कॉन्स हैं, ये भी जरूर बताएं।
हम्म। देखिए, इसमें जो स्टॉक एक्सचेंज की तरफ से बेसिकली सारे रूल सेबी ने बनाए हैं, पर SME IPO के अप्रूवल के लिए सेबी में नहीं जाना पड़ता।
जी। अच्छा, मतलब सेबी से रजिस्टर नहीं होना।
जी हाँ, नहीं, सेबी ने रूल्स बना दिए, वो रूल्स अप्लाई करता है स्टॉक एक्सचेंज।
ओके।
तो आपने नेशनल में जाना है या बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में जाना है तो वही सेम रूल्स फॉलो करते हैं।
ओके।
इसमें जो कंडीशंस हैं, सबसे पहली कंडीशन ये है कि आपके बिजनेस को तीन साल का ट्रैक रिकॉर्ड होना चाहिए।
ओके, तीन साल की फाइनेंशियल रिकॉर्ड उसका पूरा होना चाहिए कंप्लीट।
हाँ, तीन साल से बिजनेस आपका चल रहा होना चाहिए।
ठीक है।
दूसरी कंडीशन ये है कि पिछले तीन साल में से कम से कम एक साल में प्रॉफिट होना चाहिए।
ओके।
तीसरी कंडीशन ये है कि जो प्रमोटर्स हैं उनमें पिछले एक साल में कोई मेजर चेंज नहीं होना चाहिए।
जी। ठीक है।
अगर कोई मेजर चेंज हुआ है तो उसके बाद उस डेट के बाद एक साल वेट करना पड़ेगा।
ओके।
इसके अलावा ये है कि आपका जो बिजनेस है, चाहे आप एज ए प्रोपराइटर चला रहे थे, चाहे आप पार्टनरशिप में चला रहे थे, चाहे आप प्राइवेट लिमिटेड कंपनी में या एलएलपी में या एओपी में या वन मैन कंपनी में, किसी भी फॉर्म में चला रहे थे, उसको आप लिमिटेड कंपनी में कन्वर्ट करके उसका SME IPO ला सकते हैं।
जी। जी। अब प्रश्न यह है, सपोज कोई पिछले बारह साल से एक व्यक्ति सोल प्रोप्राइटरशिप फर्म चला रहा है या प्राइवेट लिमिटेड कंपनी चला रहा है, अब वो इस साल मतलब दो हज़ार तेईस में आके वो लेके आया पब्लिक लिमिटेड कंपनी, उसने फॉर्म कर ली, तो कितने साल बाद वो आईपीओ के लिए अप्लाई कर सकता है, कितने साल बाद वो आगे एग्जीक्यूट कर सकता है उसको, ये बताइए।
हम्म। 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 देखिए, जो उसका पिछला ट्रैक रिकॉर्ड है, चाहे वो एज ए प्रोपराइटर या एज ए पार्टनर या as a private limited company जो था, वो इसमें पूरा काउंट होता है।
जी। अच्छा, मतलब पास्ट परफॉर्मेंस जो उसकी सोल प्रोप्राइटरशिप की है वो पूरी कंसीडर होगी।
हाँ, वो पूरी कंसिडर होगी। हाँ, अभी होता क्या है कि जब आईपीओ प्लान किया जाता है, मोस्टली कंपनियां लिमिटेड में ये प्लानिंग के ड्यूरेशन में ही कन्वर्ट करती हैं, उससे पहले ज़्यादातर नहीं करती।
जी। जी।
तो ये इसमें कोई समस्या नहीं है कि जी हाँ, मेरी तो प्राइवेट लिमिटेड कंपनी थी या मेरी पार्टनरशिप थी या मेरी सोल प्रोपराइटर थी, कोई दिक्कत नहीं है।
ठीक है।
वो सभी लोग अपने बिजनेस को लिमिटेड कंपनी में कन्वर्ट करके और उसका आईपीओ ला सकते हैं बड़े आराम से।
ओके। अच्छा, इस बात से भी फर्क नहीं पड़ता है कि सोल प्रोप्राइटरशिप फर्म का नाम कुछ और था, अब जो कंपनी बनाना चाह रहे हैं उसका नाम कुछ और है, promoter must be the same,
उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। उसमें जो मेन प्रमोटर है उसके पास लिस्टिंग के बाद, आईपीओ के बाद मिनिमम ट्वेंटी परसेंट स्टेक उसका होना चाहिए।
minimum twenty percent.
हाँ,
ग्रेट.
ये कंडीशन उसके लिए है।
जी, तो ये तो हो गई बेसिक कंडीशंस।
हाँ,
अब डॉक्यूमेंटेशन एंड प्रोसेस क्या रहता है, कितनी समय अवधि में ये काम कर सकते हैं और कितना इसमें खर्चा आता है, क्योंकि कहते हैं ना कि कोई फंड लेने के लिए भी फंड देना पड़ता है, इन्वेस्ट करना पड़ता है।
देखिए, बहुत मज़े की बात मैं आपको बताऊं कि अगर आप कहीं से भी लोन लेते हैं
<laughs> जी।
उस लोन पे आपको इंटरेस्ट भी देना पड़ता है और वो लोन आपको वापस भी करना पड़ता है।
जी। जी।
SME IPO से जो आप फंड रेज करते हैं उस पे ज़ीरो इंटरेस्ट है,
जी। अच्छा,
कोई इंटरेस्ट नहीं देना।
ठीक है,
डिविडेंड आप देना चाहें तो दें, नहीं देना चाहें ना दें, वो जो प्रॉफिट हो रहा है उसको अपने business में ही री इन्वेस्ट करते जाएं।
री इन्वेस्ट करते रहें।
कोई इन्वेस्टर IPO में पैसा डिविडेंड के लिए नहीं इन्वेस्ट नहीं करता।
जी,
उसका पर्पस होता है कि मेरी इन्वेस्टमेंट की वैल्यू बढ़नी चाहिए।
वैल्यू बढ़ जाएगी।
जैसे आपका प्रॉफिट ग्रो करेगा, आपकी कंपनी ग्रो करेगी, तो आपके शेयर्स की वैल्यू बढ़ेगी और ये वैल्यूएशन में ग्रोथ जो है यही इन्वेस्टर ढूंढता है।
ग्रेट,
और आपको ताज्जुब होगा कि मेन बोर्ड में पिछले साल रफली 4-5% के बीच में ग्रोथ हुई पूरे साल में 2022 में, और SME एक्सचेंज जो है उसमें 70% से ज़्यादा ग्रोथ पिछले एक साल में हुई है प्रॉफिट में।
ओके। हमारी स्टेट गवर्नमेंट, हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट भी इसमें बहुत ज़्यादा सपोर्ट कर रही है।
जी हाँ, इसमें एक चीज़ मैं और बता दूं कि बहुत सारे स्टेट गवर्नमेंट्स अपनी तरफ से SME IPO का जो खर्चा होता है उसमें कुछ अपना कंट्रीब्यूशन, अंशदान कह सकते हैं आप, के रूप में सब्सिडी भी देती है।
जी।
कोई स्टेट 5 लाख देती है, कोई स्टेट 10 लाख देती है।
अभी सर मैंने एक रिसेंट वीडियो बनाया था, उसमें बताया था कि भाई कौन-कौन से टॉप 10 ऐसी स्टेट्स हैं जहां पर स्टेट गवर्नमेंट सेंट्रल गवर्नमेंट के साथ मिलकर भी कौन-कौन सी अच्छी स्कीम लेके आ रही है ताकि वहां पर इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आए और वहां पर सेटअप लगे, लोग जाएं उस शहर में काम करने के लिए।
हम्म, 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 बिल्कुल आ रहे हैं, बिल्कुल आ रहे हैं। हम्म, हम्म। इसी, इसी में से एक हिस्सा ये है कि वो SME IPO का जो खर्चा है IPO का, उसका कुछ पार्ट गवर्नमेंट अपनी तरफ से सब्सिडी के तौर पे देती है और बहुत सारी स्टेट में ये है।
जी। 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 ये तो बात रही कि सर IPO अगर लेकर आते हैं तो ये हमें फ़ायदे हो सकते हैं कि हमारे पास फाइनेंशियल पावर बढ़ जाएगी, हमारे शेयर की वैल्यू बढ़ जाएगी, कंपनी का वैल्यूएशन बढ़ जाएगा।
हम्म, हम्म, हम्म।
अब कंपनी का वैल्यूएशन काउंट कैसे होता है?
देखिए, मैं आपको बताऊं, इसमें लोग आमतौर पर धारणा ये रखते हैं कि IPO का मतलब है Fundraising, लोगों से अपने business के लिए पैसा इकट्ठा करना।
जी। जी।
वो सिर्फ एक पार्ट है।
ओके।
इसके दो पार्ट और हैं जो लोगों को पता ही नहीं है।
हम्म।
पहला है कि आप कई साल से business कर रहे हैं, 3 साल से, 5 साल से, 10 साल से, कोई कोई business 15-15, 20-20, 30-30 साल से चल रहे हैं।
जी।
इतने लंबे समय में आपने जो मेहनत की, अपने business को इस लेवल तक पहुंचाया, तो उसकी एक्चुअल वैल्यू आपकी बैलेंस शीट में नज़र नहीं आती कहीं।
हम्म। ओके।
आपकी बैलेंस शीट सिर्फ आपकी बुक वैल्यू दिखाती है।
जी।
आपके business की जो रियल वैल्यू है वो आपको तब पता चलती है जब आप IPO के लिए जाते हैं।
हम्म। ओके।
और IPO के लिए जो वैल्यूएशन, SME IPO में खास तौर से जो वैल्यूएशन होती है वो आपके प्रॉफिट पे डिपेंड करती है।
जितना आपका प्रॉफिट है उसका कितना गुना आपके business की वैल्यूएशन है।
कौन सा profit sir? Gross profit, net profit, profit after tax, profit after tax, जितना भी उन्होंने टैक्स सबमिट किया उसके बाद जो नेट प्रॉफिट निकला है।
Net profit, profit after tax. हाँ, जो नेट प्रॉफिट बचा टैक्स देने के बाद उसका आज की डेट में रफली 10 से 12 गुना आपकी कंपनी की वैल्यू मानी जाती है।
जी। जी। ओके।
और अगर कोई ग्रोइंग सेक्टर है जैसे एआई है या ड्रोन्स है या सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट है या सोलर है या अल्टरनेट एनर्जी है या ग्रीन एनर्जी, इस टाइप के जो प्रोजेक्ट्स हैं वहाँ पर ये वैल्यूएशन 15 गुना भी हो सकती है।
हम्म। जी। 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 अच्छा, ये मतलब डिफाइंड है कि कौन कौन से सेक्टर में कितने गुना वैल्यूएशन होगा।
जो ग्रोथ, जितना ग्रोथ का सेक्टर होगा जिसमें आगे ग्रोथ की पॉसिबिलिटीज़ बहुत ज़्यादा हैं, उसमें वैल्यूएशन उसी हिसाब से मिलती है।
जी। ग्रेट।
और ये वैल्यूएशन भी बहुत कंजर्वेटिव है, ये एक्चुअल वैल्यूएशन ये भी नहीं है।
अच्छा।
इसमें इतनी कंजर्वेटिव वैल्यूएशन होने का कारण है कि जो दो तीन बड़े इन्वेस्टर हर IPO के साथ जुड़ते हैं वो बाकी इन्वेस्टर्स की तरह, रिटेल इन्वेस्टर्स की तरह पहले दिन शेयर बेच के नहीं जाएंगे।
जी।
जो रिटेल इन्वेस्टर है वो पहले या दूसरे दिन लिस्टिंग के बाद शेयर बेच देता है, 10 5 15 परसेंट जो मिलता है वो लेकर के निकल जाता है।
वो प्रॉफिट कमाएगा, जैसे प्रॉफिट दिखेगा वो एग्जिट कर जाएगा।
बट ये जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स हैं वो कंपनी के साथ दो दो तीन तीन चार चार साल जुड़े रहते हैं, इन्वेस्ट अपनी इन्वेस्टमेंट को रखते हैं उसमें।
जी। जी।
वो ये विजन लेके रखते हैं कि हमने इस कंपनी में इन्वेस्ट किया तो एक ग्रोइंग कंपनी है, इस कंपनी की ग्रोथ के साथ जैसे ये कंपनी मल्टीप्लाई करेगी हमारी कंपनी का भी जो इन्वेस्टमेंट है वो दुगना तिगुना चार गुना दस गुना हो जाएगा।
जी। वो ग्रो होने लग जाएगा। जी।
और ऐसे बहुत सारे उदाहरण मिलते हैं SME में कि IPO के टाइम मान लीजिए 50 करोड़ वैल्यूएशन की कंपनी थी, वो एक ही साल में 500 करोड़ 600 करोड़ वैल्यूएशन की हो गई, 10 गुना से भी ज़्यादा एक ही साल में।
जी।
तो ये सारा जो कमाल है इक्विटी का कमाल है।
ग्रेट।
इस तरह का ग्रोथ कोई भी business में प्रॉफिट जनरेट करके नहीं कर सकता। इस तरह से SME IPO से वेल्थ क्रिएशन होता है। अब ज़्यादातर प्रमोटर सोचते हैं भैया मेरा क्या फ़ायदा हुआ, तो वो इन्वेस्टर जो है उसका फ़ायदा हुआ।
जी। पर इक्विटी तो मेन प्रमोटर के पास भी है।
जी हाँ, बिल्कुल सही आपने पकड़ा कि 25% 26% आपने पब्लिक को दिया, अगर उसकी वैल्यू 10 गुना बढ़ रही है, 5 गुना बढ़ रही है, तो आपके पास तो 75% है, उसका भी तो आपका 10 गुना 15 गुना बढ़ गया।
<laughs> जी। तो आपका जो 75% है उसकी भी तो वैल्यू 10 गुना हो गई। बिल्कुल।
तो इक्विवेलेंट बेनिफिट आपका भी है, इक्विवेलेंट बेनिफिट आपके कंपनी का भी है और इक्विवेलेंट बेनिफिट इन्वेस्टर का भी है।
जी। जी।
ये विन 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 हर एक के लिए है।
ग्रेट। अब सर ये बात रही कि भाई ठीक है, अगर IPO लेकर आता है, सपोज वो एमएसएमई SME में लिस्ट भी हो गया, अब उसका शेयर खरीदेगा कौन, उसे कैसे पता लगेगा?
हम्म हम्म
जनरली क्या होता है, प्रोडक्ट सेलिंग के लिए हमें वन टू वन बायर के पास जाना पड़ता है, जो अभी कई बायर ऐसे भी हैं जो डायरेक्ट कॉन्टैक्ट करते हैं, तो ये बात शायद इसमें भी होगी।
हम्म हम्म हम्म
तो एक व्यक्ति ने अपनी कंपनी को लिस्ट तो करा लिया, अब वो ये चाहता है मेरी 25% इक्विटी कैसे बिकेगी, क्या मुझे घर घर जाके बात करनी पड़ेगी, मुझे मार्केटिंग करनी पड़ेगी, मुझे लोगों को बोलना पड़ेगा मेरे शेयर खरीदो, अपने रिलेटिव्स को समझाना पड़ेगा, कैसे उसको काम करना पड़ेगा?
हम्म देखिए, आईपीओ में जो 25-26% स्टेक जो भी ऑफलोड करना है, डाइल्यूट करना है, या आप समझे बेचना है पब्लिक को, उसके लिए कंपनी को या प्रमोटर को कोई एफर्ट नहीं करना, क्योंकि जनरल पब्लिक नहीं है जो उस शेयर्स में इन्वेस्ट करेगी।
जी। ओके। जी।
जो इन्वेस्टर्स क्लास है, जो निवेशक हैं, वो ही अपना पैसा लगाएंगे।
अच्छा, जैसे आईपीओ में लिस्ट होगा तो निवेशक अपने आप उसमें इन्वेस्ट करना शुरू कर देंगे।
नहीं, लिस्ट होगा इन्वेस्टमेंट के बाद।
अच्छा।
ये अलग एक सेगमेंट है। और इसमें क्या होता है कि हम लोग जब काम करते हैं किसी भी SME IPO में, तो हम दो तीन बड़े वेल नोन इन्वेस्टर्स को पहले जोड़ते हैं।
ओके।
तो जब दो तीन बड़े वेल नोन इन्वेस्टर्स का नाम जुड़ता है तो उनको देख करके बाकी इन्वेस्टर्स अपने आप खींचे चले आते हैं, क्योंकि वो अच्छा इन्होंने इसमें पैसा लगाया, इसका मतलब अच्छी कंपनी हम भी लगाएंगे।
बाकी इन्वेस्टर्स खींचे चले आते हैं। हम्म, वो कहते हैं ना राकेश झुनझुनवाला ने खरीदे टाइटन के शेयर, तो टाइटन के शेयर लोग खरीदने लग गए।
हाँ बिल्कुल, जी हाँ, वो सेम, हाँ
किसी ने कहा राकेश झुनझुनवाला अगर ब्राइटकॉम खरीदेंगे तो सारे ब्राइटकॉम खरीदना शुरू कर देंगे।
वही चीज़ यहाँ होती है कि दो या तीन अच्छे इन्वेस्टर के जब नाम जुड़ते हैं तो बाकी पब्लिक अपने आप आती है, बाकी इन्वेस्टर्स अपने आप आते
जी। जी। तो इन इन्वेस्टर्स को कैसे अप्रोच किया जाता है, कौन अप्रोच करता है उनको?
हैं। वो हम लोग अप्रोच करते हैं, इन्वेस्टमेंट बैंकर्स हैं, अंडर राइटर्स हैं, हम एज आईपीओ एडवाइज़र्स, हम सब लोग मिल करके ये काम करते हैं।
ओके। हम्म।
प्रमोटर्स को इसमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं होती। प्रमोटर्स का काम सिर्फ ये है कि जहाँ इन्वेस्टर मीट की जाती है तो या तो ऑनलाइन होती है ज़्यादातर, तो उसमें जो बड़े इन्वेस्टर्स हैं उनको बुलाया जाता है।
जी।
उन्होंने कोई क्वेश्चन पूछने, कोई उनके डाउट्स हैं तो इन्वेस्टर से बात करके वो क्लियर कर लेते हैं।
जी।
और कुछ जो बड़े इन्वेस्टर कई बार वो ये भी चाहते हैं कि हम ये फैक्ट्री इनकी या ऑफिस जो है उसमें विज़िट करें, उनसे एक आध घंटा बैठ के बातचीत करें, उनके बिजनेस को समझें, उसके बाद ये काम हो जाता है।
ओके।
तो प्रमोटर को कहीं किसी को अप्रोच करने की ज़रूरत नहीं है, अपने किसी रिश्तेदार को, अपने किसी फ्रेंड को बोलने की ज़रूरत नहीं है ये मेरा आईपीओ आ रहा है आप उसमें पैसा लगाइए, ऐसा कुछ नहीं है।
जी। ग्रेट। अब सर कहते हैं ना कि हर चीज़ किसी भी आ, किसी भी काम को करने के जब तरीके को हम समझते हैं तो या तो उसमें कुछ बहुत सारी विशेषताएं होती हैं या कई बार कुछ खामियां भी होती हैं जिनसे हमें बचना चाहिए।
हम्म हम्म हम्म
तो आप थोड़ा सा गाइड करें कि कौन सी ऐसी खामियां हैं जब हम आईपीओ लेकर आते हैं तो उस बिजनेस ओनर को फेस करनी पड़ती हैं।
हम्म
प्रो एंड कॉन्स की बात करते हैं ना।
देखिए, उस उस पर आने से पहले मैं आपको कुछ चीज़ें और बताना चाहता हूँ कि होता क्या है कि जब आईपीओ आता है कंपनी का तो लोग सोचते हैं इसका फ़ायदा क्या है, हमें क्यों करना चाहिए।
जी। जी। जी।
तो जब तक ये क्यों का उत्तर नहीं मिलेगा तो गाड़ी आगे बढ़ती नहीं है।
जी।
तो क्यों में सबसे पहले अगर हम देखें तो सबसे पहला है कि आपके पास एडिशनल फंड्स आता है, एडिशनल पैसा आता है जिससे आप अपने बिजनेस को ग्रो कर सकते हैं। दूसरा ये है कि जैसे मैंने कहा कि आप बरसों से मेहनत कर रहे हैं, अपने बिजनेस को आपने जमाया, उसकी जो वैल्यूएशन है उसको अनलॉक करना है, जो अब तक लॉक पड़ी हुई है, आपको पता ही नहीं है कि मेरे बिजनेस की वैल्यूएशन क्या है, वो अनलॉक होती है। तीसरा ये है कि जो अभी मैंने एग्जांपल दिया कि बहुत सारी कंपनीज ऐसी हैं कि जो लिस्टिंग के बाद एक ही साल में या कुछ ही महीने में उनकी वैल्यूएशन पाँच गुना, दस गुना, बारह गुना बढ़ जाती है। तो that is के वेल्थ क्रिएशन इस तरह से होता है कि आपका शेयर मान लीजिए पचास रुपये में आया और वो एक साल के अंदर पाँच सौ रुपये हो गया, तो आप अपने business में दस गुना प्रॉफिट नहीं एक साल में कमा सकते।
जी, लेकिन प्रश्न ये उठता है कि जब तक कोई इक्विटी होल्डर ने अपनी इक्विटी डाइल्यूट ही नहीं की, तो कहते हैं ना कि कई बार क्या होता है कि लोग जिस मकान में रह रहे हैं, सपोज की वैल्यू एक करोड़ थी, वो पाँच करोड़ हो गई, उसको दिल को खुशी तो हो गई यार मेरा मकान पाँच करोड़ का हो गया, लेकिन क्या उसने बेचा?
हम्म। हम्म। हम्म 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 हम्म।
जब तक वो इक्विटी डाइल्यूट ही नहीं करेगा तो वो fund raise कैसे कर लेगा बाकी?
देखिए, इसमें ऐसा है कि अगर आपने IPO के टाइम 25% स्टेक डाइल्यूट किया, 25% शेयर्स बेचे और उसके एक साल में आपकी कंपनी का वैल्यूएशन हो गया दस गुना, आपको फिर ग्रोथ के लिए पैसा चाहिए, तो अगली बार आप सिर्फ पाँच परसेंट शेयर बेचेंगे और आपको पाँच परसेंट बेच करके जितना अभी पच्चीस परसेंट में मिला उससे दुगना पैसा फिर आप रेस कर सकते हैं।
जी। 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 हम्म। जी। <laughs> ये इसी बात का सवाल है दोस्तों कि अगर आपकी बिल्डिंग सौ गज की है और उसकी वैल्यू बढ़ गई है एक करोड़ से पाँच करोड़ हो गई है, तो एक करोड़ में कहाँ पूरी बिल्डिंग बेचते, अब आप एक फ्लोर बेच के बाकी बिल्डिंग की वैल्यू को यूज कर सकते हैं।
हाँ, नहीं, यहाँ फ्लोर भी बिक नहीं रहा है, वो हिस्सा भी बिक नहीं रहा है।
<laughs> जी।
वर्चुअली तो पूरा कंट्रोल business आप ही के पास है, आपके business का कंट्रोल कहीं नहीं जा रहा है।
जी। जी।
वो सिर्फ एक नाम के लिए हिस्सेदारी है उनकी, वो कहीं आपके business में इंटरफेयर करने वाले नहीं हैं। जो भी इन्वेस्टर हैं आपको कहीं आके कुछ पूछेंगे नहीं कि हाँ जी ये क्या कर रहे हो आप, क्यों कर रहे हो, नहीं पूछने वाले। आपसे पैसा वापस भी नहीं मांग सकते वो।
जी।
बैंक से आप लोन लेंगे, कहीं से भी लोन लेंगे, आपको पैसा वापस करना पड़ेगा।
जी।
IPO का पैसा आपको वापस नहीं करना है, आप business चलाते रहिए, वो पैसा आपके business का है, उसी को ग्रोथ के लिए यूज़ करिए।
जी।
एक मज़ेदार बात आपको और बताता हूँ, बहुत सी कंपनीज ऐसी हैं कि जिनका IPO आता है उससे पहले वो अपने एक लिमिटेड सर्कल में या अपने छोटे से एरिया में ही लोग उनको जानते हैं, या अपनी इंडस्ट्री में ही लोग उनको जानते हैं, या अपनी स्टेट में ही लोग उनको जानते हैं।
जी।
पर जैसे ही IPO अनाउंस होता है तो अचानक से दूसरी स्टेट से भी उनको business आना शुरू हो जाता है, नए कस्टमर्स आने शुरू हो जाते हैं, क्योंकि अवेयरनेस फैलती है।
जी।
जब IPO आता है तो जो business चैनल्स हैं वो आपके बारे में न्यूज़ दिखाते हैं।
बात करते हैं।
बहुत सारे business वेबसाइट्स हैं जैसे मनी कंट्रोल है और बहुत सारी हैं, वो आपके बारे में लिखते हैं।
तो क्या सब ये पीआर पेड बेसिस पर होता है या ये खुद भी इस चीज़ को प्रमोट करते हैं कि ये कंपनी का IPO आ रहा है?
ज़्यादातर ये फ्री होता है, कुछ चैनल्स हैं जहां खर्चा लगता है।
ओके।
अगर आप ऐड देना चाहें अलग बात है, आप विज्ञापन दे के कुछ भी कर सकते हैं, पर ये विज्ञापन के बिना ही आपका अगर कंपनी अच्छी लगती है उनको तो वो आएंगे, आपका इंटरव्यू भी करेंगे, आपकी कंपनी के बारे में न्यूज़ में अपने बताएंगे भी, तो आपको फ्री पब्लिसिटी मिल रही है जिसके लिए लोग करोड़ों रुपया खर्च करते हैं।
जी। जी। हम्म।
और इस तरह से business growth भी इससे होता है।
जी।
अब ये सारी चीज़ें जब बेनिफिट हैं, इसके अलावा लिस्टिंग होने के बाद एक साल का लॉक इन है, अपने शेयर आप एक साल तक ना तो कहीं प्लेज कर सकते, ना गिरवी रख सकते, ना बेच सकते। पर एक साल पूरा होने के बाद अगर आपको थोड़े बहुत फंड्स की इमीडिएट ज़रूरत है तो आप अपना एक परसेंट दो परसेंट हिस्सा शेयर्स का वो मार्केट में बेचिए, अगले दिन पैसा आपके बैंक में आ गया।
जी। ग्रेट।
तो ये एक तरह से ऐसी बात है कि आप करेंसी नोट जेब में लेके घूम रहे हैं कि आपको जब ज़रूरत हुई तो आपने एनकैश कर लिया, हार्ड लिक्विड।
हार्ड लिक्विडिटी आपकी एकदम।
दूसरी चीज़, ये जितने आपके शेयर्स हैं ये शेयर्स ही कोलेटरल सिक्योरिटी बन जाते हैं।
जी।
अपने शेयर्स के अगेंस्ट भी आप बैंक से लोन ले सकते हैं, एनबीएफसी से लोन ले सकते हैं।
ग्रेट।
लिस्टेड कंपनी को रेट ऑफ इंटरेस्ट भी थोड़ा कम पड़ता है और लिमिट्स भी ज़्यादा मिलती हैं।
ओके।
तो हर तरफ से फ़ायदा ही फ़ायदा है। प्रॉब्लम इसमें नुकसान क्या आता है कि थोड़ी सी कंप्लायंस पड़ती है
जी।
और वो चीज़ें ऐसी कोई मुश्किल काम नहीं है कि जो करने में बहुत ज़्यादा परेशानी आती हो।
जी।
लिस्टिंग के बाद आपको एक फुल टाइम कंपनी सेक्रेटरी रखना पड़ता है कंपनी में, जिसको सीएस बोलते हैं आम भाषा में।
हम्म, जी।
उसके अलावा जितने आपके डायरेक्टर्स हैं उतने ही इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स आपको कंपनी में लाने पड़ते हैं।
ओके।
वो इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स को कोई शेयर नहीं दिया जाता, शेयर होल्डर नहीं होते वो, वो सिर्फ डायरेक्टर होते हैं।
हम्म।
जब बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग होगी, जनरल मीटिंग होगी, उसमें वो लोग आएंगे और उसकी उनको सिटिंग फीस पंद्रह बीस पच्चीस हज़ार रुपये पर मीटिंग के हिसाब से।
जी। तो जो इंडिपेंडेंट डायरेक्टर होते हैं वो कंपनी द्वारा ही खुद के अपॉइंटेड लोग होते हैं या कोई ऑर्गेनाइजेशन या एक
हाँ, खुद के द्वारा ही अपॉइंट नहीं, कंपनी खुद ही अपॉइंट करती है, मगर उनके परिवार से या उनके रिश्तेदारों में से नहीं हो सकते।
जी। अदर फैमिली से हो सकते हैं।
हाँ, किसी और फैमिली से हो सकते हैं। ज़्यादातर केसेस में जो इंडिपेंडेंट डायरेक्टर हैं वो कोई टेक्निकल लोग होते हैं, या जैसे finance का है कोई, या मार्केटिंग का है, या कोई टेक्निकल फील्ड से है, उससे कंपनी की जो वैल्यूएशन है उसमें भी फ़र्क आता है, कंपनी की जो इमेज है उसमें भी फ़र्क आता है, उसका बोर्ड जो कहते हैं ना इल्यूमिनरी, तो ल्यूमिनरीज जब आते हैं तो फिर बोर्ड अच्छा बन जाता है।
जी। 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 एक नेम फेम बनता है कि भाई इस कंपनी के जो डायरेक्टर्स हैं वो इस ये डिग्निटरी वाले लोग हैं।
हाँ, ये डिग्नेटरी वाले टाइप,
ग्रेट।
तो ये इस तरह से रहता है।
जी। अब सर इसके स्टेप्स क्या हो सकते हैं? ये तो हमने बात समझी कि भाई ठीक है, ऐसे आईपीओ आना चाहिए, ऐसे काम करना चाहिए, ये प्रोसेस है।
हम्म हम्म
अब कोई व्यक्ति ने डिसाइड कर लिया कि ठीक है मुझे आईपीओ लेकर आना है, तो कौन से ऐसे कंसल्टेंट होते हैं या कहाँ से वो गाइडेंस ले सकते हैं या कैसे वो समझ सकते हैं या किस तरह से आप और आपकी ऑर्गेनाइजेशन उनको हेल्प कर सकती है, इसके बारे में थोड़ा सा बताएं।
हम्म हम्म देखिए, हमारी जो कंपनी है, हमारा ब्रांड नेम है IPO Care.
IPO Care, ठीक।
हम फ्रॉम स्टार्ट टू फिनिश पूरी कंसल्टेंसी हैंड होल्डिंग करते हैं।
जी। जी।
आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। आपके लिए मर्चेंट बैंकर भी हम ढूंढ के लाएंगे जो आपके लिए सूटेबल होगा।
जी।
आपके लिए हम बाकी सारी टीम, जिसमें कि आपका रजिस्ट्रार ट्रांसफर एजेंट्स भी होगा, आपका लीगल एडवाइजर भी होगा, आपका स्टैट्यूटरी ऑडिटर जो सब्सीक्वेंट ऑडिट करता है, क्योंकि आपकी ऑडिटेड बैलेंस शीट भी दोबारा से ऑडिट होती है स्टॉक एक्सचेंज पर्पस के लिए।
ओके,
फिर आपके लिए एडवर्टाइजिंग एजेंसी भी हम लेके आएंगे, आपके दूसरे और भी जो इंटरमीडिएरीज हैं वो हम लेके आएंगे। एस्बा बैंकर्स कौन कौन से होंगे, किस बैंक में शेयर एप्लीकेशन आएंगे, वो सारा काम हम करवा के देते हैं। C D S L, N S D L की जो है रजिस्ट्रेशन होगी, आपके शेयर्स डीमैट होंगे, ये बहुत सारा प्रोसेस है। बट ये सारा प्रोसेस प्रमोटर्स को कोई हेडेक नहीं है।
ओके, तो आपकी ऑर्गेनाइजेशन ये सारा का सारा,
हम लोग बाकी टीम के साथ मिलकर के ये काम करते
और इनिशियली लेवल पे अगर कोई एक स्मॉल स्केल बिजनेस ओनर जिसका पूरा का पूरा बिजनेस का वैल्यूएशन ही करो, सपोज एक करोड़ रुपए है, उसका प्रॉफिट बीस पच्चीस लाख रुपए है, पंद्रह लाख रुपए, कितना इन्वेस्टमेंट आ जाता है उसको आईपीओ लेकर आने के लिए?
हैं। आईपीओ का साइज SME सेगमेंट में उस पर लिमिट नहीं है।
अच्छा।
दो करोड़ से और सौ सवा सौ करोड़ तक के IPOs आते हैं।
जी,
पर मैं किसी इन प्रमोटर को ये सलाह नहीं दूंगा कि वो दो करोड़ तीन करोड़ का आईपीओ लेके आए।
तो स्टार्टिंग कम से कम पाँच करोड़ से करें,
पाँच करोड़ से कम का आईपीओ करना नहीं चाहिए, क्योंकि जितना छोटा साइज आपके आईपीओ का होगा प्रोपोर्शनेट एक्सपेंसेस ज़्यादा होंगे।
ठीक है, प्रोपोर्शनेट एक्सपेंसेस ज़्यादा होंगे। तो क्या खर्चा आ जाता है अगर कोई पाँच करोड़ का आईपीओ लेकर आता है तो?
आठ नौ परसेंट तक वो आराम से पहुंच सकता है, जो कि बीस परसेंट से शुरू हुआ।
जी जी,
तो इसलिए किसी को भी मैं ये सलाह नहीं देता कि आप पाँच करोड़ से कम का आईपीओ लेके आएँ, क्योंकि वो वाइबिलिटी नहीं आती।
हम्म। तो पाँच करोड़ के आईपीओ पर एक करोड़ का खर्चा, लेकिन एक साल में अगर आपकी वैल्यूएशन दस गुना हो गई।
आपकी वैल्यूएशन कितनी भी हो सकती है, पाँच गुना हो सकती है, दस गुना हो सकती है, पंद्रह गुना हो सकती है। आपको एक मज़ेदार किस्सा बताता हूँ।
जी,
2021 में अप्रैल के महीने में एक कंपनी का आईपीओ आया, जिस कंपनी का नाम है E K I energy.
ई क्या, यस, ई के आई एनर्जी, हाँ जी।
E K I अठारह करोड़ का आईपीओ ये कंपनी लेके आई अप्रैल 2021 में।
जी।
और आपको ताज्जुब होगा ये जानकर कि नौ महीने में इस कंपनी की वैल्यूएशन एक बिलियन डॉलर से ऊपर हो गई।
जी।
जनवरी 2022 में ये कंपनी यूनिकॉर्न कंपनी बन गई। यूनिकॉर्न कंपनी वो होती है जिसकी वैल्यूएशन, मार्केट वैल्यू एक बिलियन डॉलर से ऊपर होती है।
ग्रेट,
आज की डेट में एक बिलियन डॉलर का मतलब है 8,400 करोड़ रुपए।
जी,
तो ऐसा भी मैजिक इसमें होता है।
मतलब अट्ठारह करोड़ से आठ हजार चार सौ करोड़ की कंपनी की वैल्यूएशन हो।
देखिए आप, मतलब 18 करोड़ का आईपीओ उन्होंने किया, सौ रुपये में शेयर अपना बेचा और एक साल में वो सौ रुपये वाला शेयर जो है दस हजार परसेंट से ज़्यादा ग्रो हो गया।
जी। जी, ग्रेट, जी, आई इस इस कंपनी के शेयर मेरे पास भी है, ठीक है, करीब करीब बीस हज़ार शेयर है मेरे पास।
दस हजार परसेंट। ई के आई बहुत बढ़िया कंपनी है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। आपका तो बहुत फ़ायदा हो गया इसमें।
एक ब्राइटकॉम कंपनी ने भी ऐसे ही किया था सर।
हाँ,
ब्राइटकॉम ब्राइटकॉम एक ऐसी अकेली मेरी पोर्टफोलियो में कंपनी है जो हर बार हर साल मुझे पंद्रह से अठारह लाख का प्रॉफिट देती है।
हम्म, बहुत बढ़िया।
तो स्टॉक मार्केट ऐसी जगह है कि जहां अगर आप मान लीजिए कि लोग बोलते हैं जी मैं डे ट्रेडिंग करता हूँ, स्टॉक मार्केट में काम करता हूँ, तो डे ट्रेडिंग करने वाले तो अपने रिस्क पे करते हैं, पर जो सीरियस इन्वेस्टर हैं वो असलियत में बहुत पैसा कमाते हैं।
जी। हम्म, जी।
आपको शायद पता ही होगा कि विप्रो ऐसी कंपनी है जिसका IPO 90 के आसपास आया था, 1990।
जी। हाँ जी।
सौ रुपये का शेयर था, सौ शेयर की एप्लीकेशन दस हज़ार रुपये।
ग्रेट।
और अगर वो शेयर आज तक किसी ने बेचे नहीं हो तो उस दस हज़ार की वैल्यूएशन आज पाँच सौ करोड़ से ज़्यादा है।
अरबोपति। जी।
लोग सोचते हैं ये है क्या, कैसे होता है, क्या होता है। रिलायंस, धीरूभाई अंबानी ने जब रिलायंस स्टार्ट की 1977 में पहली बार IPO इनका जो आया चार करोड़ का IPO था, और आज आप रिलायंस ग्रुप की वैल्यूएशन देखिए लाखों करोड़ में।
जी। जी। बिल्कुल।
तो प्रमोटर्स के लिए इससे अच्छा कोई रूट है ही नहीं।
जी।
आप अपने सारे सपने, अपने business की ऊंचाई जहां तक आप सोच सकते हैं वहां तक आप इस रूट से पहुंच सकते हैं।
हमारे इंडिया की एक प्रॉब्लम क्या है, जो स्मॉल स्केल business ओनर है ना, अगर वो काम करता है पाँच करोड़ का तो उसकी बुक्स में पचास लाख रुपए प्रॉफिट ना दिखाकर उसको ख़त्म करके वो रिटर्न फाइल करता है पाँच लाख रुपए की। पाँच करोड़ का business करने वाला आदमी पचास लाख की फाइल पे पाँच लाख रुपए, दस लाख रुपए प्रॉफिट शो करता है, और जब बैंक में जाता है तो बैंक कहता है कि आपके दस लाख के हिसाब से आपको हम ज़्यादा से ज़्यादा पच्चीस लाख रुपए दे सकते हैं। ये दुर्भाग्य है।
वही चीज़ है ना। मैं आपको बताऊं, देखिए ये एक बड़ा जटिल क्वेश्चन है, जटिल प्रश्न है। आपके पास दो रास्ते हैं, अब आप कौन सा रास्ता चुनते हैं ये आपकी इच्छा है। पहला रास्ता ये है कि आप अभी कम प्रॉफिट दिखाएं, टैक्स बचा लीजिए, खुश हो जाइए, पर अगर पकड़े गए तो क्या होगा।
जी।
उसके साथ साथ जब आप कम प्रॉफिट दिखाते हैं और अभी पैसा बचाते हैं तो आप आगे का अपना ग्रोथ का रास्ता, उन्नति का रास्ता बंद कर देते हैं।
हम्म।
और अगर आप अभी तकलीफ उठाएंगे, टैक्स भरेंगे, प्रॉपर जितना आपका प्रॉफिट है वो दिखाएंगे, तो आपका ग्रोथ का रास्ता इतना खुलेगा जिसकी आप कल्पना नहीं कर सकते।
जी।
अपने business को आप जहां तक ले जाना चाहें बड़े आराम से लेके जा सकते हैं।
ग्रेट। तो सर बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन आपने शेयर की है। मैं पूरे विश्वास के साथ एक बात कह सकता हूँ कि जितने व्यूअर्स इस वीडियो को देखेंगे उनका माइंडसेट बिल्कुल चेंज हो जाएगा कि yes, this is the right way to generate good fund in a company, और एक्सपेंशन तक जाने के लिए बहुत सही रास्ता है।
बिल्कुल। और मजे की बात एक और भी है कि मेन बोर्ड पे अगर आप जाते हैं तो उसके लिए जो कंडीशंस हैं बहुत टफ है, पर आप SME IPO करके बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में दो साल के बाद मेन बोर्ड पे माइग्रेट कर सकते हैं।
बताएं सर। हम्म। जी। <laughs> ग्रेट।
और नेशनल स्टॉक एक्सचेंज में भी पहले दो साल था, अब कुछ महीने पहले उन्होंने इसको तीन साल कर दिया है।
जी।
तो अगर आप नेशनल स्टॉक एक्सचेंज में हैं तो तीन साल के बाद आप मेन बोर्ड पे जा सकते हैं।
जी। ग्रेट।
तो इसको मैं बोलता हूँ silk route to the main board.
Great.
और ये बहुत आसान रास्ता है, अगर आपने बाकी बड़ी कंपनीज के साथ अपने कंपनी का नाम देखना है तो दो साल या नेशनल स्टॉक एक्सचेंज में तीन साल के बाद आप माइग्रेट कर सकते हो और बड़े इजीली, बहुत आसानी से।
जी।
उसके लिए बहुत मुश्किल कंडीशंस नहीं है।
हम्म, क्योंकि पास्ट परफॉर्मेंस आप तीन साल की दे चुके हैं।
जी हाँ, जी हाँ।
ग्रेट, बहुत बहुत शुक्रिया सर इतनी वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन शेयर करने का। दोस्तों अगर कोई भी इंफॉर्मेशन SME IPO से संबंधित आप चाहते हैं तो आप सर से डायरेक्ट कांटेक्ट कर सकते हैं। सर की कंप्लीट डिटेल आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। कोई भी प्रश्न हो आप कमेंट बॉक्स में प्रश्न भी लिख सकते हैं। हम प्रयास करेंगे कि सर से कांटेक्ट करके आपके सभी सवालों का जवाब आपको तुरंत दें। आप सर को डायरेक्ट आसानी से अप्रोच कर सकते हैं। फ्रेंड्स, इस तरह की वैल्यूएबल वीडियोस हम आपके लिए लाते रहेंगे। ज़रूरत है तो चीज़ों को सीख के, समझ के उसको इम्प्लीमेंट करने की। कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसको चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करना ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आए। मैं अपने सभी सब्सक्राइबर और व्यूवर्स की तरफ से आपका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं सर, इतनी वैल्यूएबल नॉलेज और एक्सपीरियंस शेयर करने के।
बहुत बहुत धन्यवाद।
Thanks to you sir.
आपके व्यूअर्स का मैं भी बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ। Thank you, thank you, thank you.